How to increase testosterone levels after the age of 50 plus. 50 साल की उम्र के बाद अपने testosterone लेवल को कैसे बढ़ाएं? अगर आपने इसके थंबनेल पर क्लिक किया है तो I am sure कि आपको पता ही होगा कि testosterone होता क्या है। लेकिन अगर फिर भी आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि testosterone एक हार्मोन होता है जिसके बहुत सारे फंक्शन होते हैं एक मेल body में, और सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है मेंटेनेंस ऑफ मसल्स और इसके अलावा सेक्सुअल परफॉर्मेंस। इन सभी बातों के बारे में मैंने अपने इस वाले वीडियो में पहले ही बहुत सारी बात कर रखी है और कैसे इसको हमें इसके लेवल्स को नेचुरली बढ़ाना है इसके बारे में भी मैंने बहुत सारी बातें की हुई हैं और आप लोगों ने इसे बहुत ज्यादा प्यार भी दिया। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इस वीडियो के बाद जाके उसे जरूर देखना। तो स्वागत करता हूं आपका Kilo Fitness और Lifestyle चैनल में, जहां हम करते हैं सिर्फ काम की बात, नो फालतू बात। मेरा नाम है lieutenant colonel Digvijay Singh, retired Indian army officer, a certified sports nutritionist, certified dietitian, certified physical trainer, fitness author और हेल्थ कोच। तो ज्यादा समय ना लेते हुए मैं सबसे पहले पॉइंट पर आ जाता हूं और वो है प्रायोरिटाइज स्लीप। एडिक्वेट स्लीप हमारे body के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है सारे हार्मोन्स को मेंटेन करने के लिए। आपका एम होना चाहिए कम से कम seven to nine hours of sleep हम पर डे लें। आपकी body को एक प्रॉपर रेस्ट मिले, इसके लिए एक प्रॉपर बेड टाइम रूटीन बनाएं और बनाएं एक कंसिस्टेंट स्लीपिंग शेड्यूल। तो दोस्तों अपनी स्लीप को, अपनी नींद को जरूर प्रायोरिटाइज रखें, प्रायोरिटी पर रखें। Point number two, maintain a healthy diet. अब हेल्दी डाइट में क्या आ जाता है? हमारे डाइट में protein के सोर्सेज होने चाहिए, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्सेज होने चाहिए जैसे कि मिलेट्स वगैरह। हेल्दी फैट्स का होना भी बहुत जरूरी है जैसे कि देसी घी। एक हेल्दी डाइट हमारी body में testosterone प्रोडक्शन को काफी मदद देती है। अपनी डाइट में ऐसे फूड्स का इस्तेमाल करें जिनमें जिंक हो, विटामिन डी हो, जैसे कि पंपकिन सीड्स, फिश, एग और कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि दूध, दही, पनीर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है कि जो प्रोसेस्ड फूड और पैकेज्ड फूड्स हैं उनसे रहें दूर, क्योंकि testosterone प्रोडक्शन पे उसका नेगेटिव इंपैक्ट होता है। नंबर तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है engage yourself in compound exercises. अब कंपाउंड एक्सरसाइजेस क्या होती हैं दोस्तों? कंपाउंड एक्सरसाइजेस वो होती हैं जिनमें हमारे पूरी body के फिजिकल पार्ट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। पहले के जमाने में जब हम लोग खेत में काम किया करते थे या फिर मेहनत भरे काम किया करते थे, उस टाइम पे हमारी पूरी body का इस्तेमाल इन कामों में हो जाता था। लेकिन कंपाउंड एक्सरसाइजेस के लिए आज की डेट में जब हम ज्यादातर लोग ऑफिसेज जाते हैं या फिर फिजिकल वर्क जो है वो बहुत कम हो गया है, ऐसे टाइम में हमें कंपाउंड एक्सरसाइजेस करना gym में जाकर के बहुत ज्यादा जरूरी है। कंपाउंड एक्सरसाइजेस में मल्टीपल muscle ग्रुप्स का यूज होता है। अब इनके एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि squat, deadlift, bench press and rowing. ये सारी जो एक्सरसाइजेज हैं इनकी छोटी-छोटी क्लिप्स मैं वीडियो में डाल रहा हूं। ये एक्सरसाइजेज करने से हमारा जो testosterone लेवल है उसको बूस्ट मिलता है।
तो भैया भले ही आपकी एज 50 हो, 60 हो, आपको ये एक्सरसाइजेस करनी ही पड़ेंगी अपनी muscle को मेंटेन करने के लिए। तो कम से कम हफ्ते में तीन दिन, कम से कम तीन दिन आपको ये स्ट्रेंथ ट्रेनिंग एक्सरसाइजेस जरूर करनी है। और अगर अभी तक आपने ये एक्सरसाइजेस नहीं की है अपनी लाइफ में, तो मैं आपको ये सजेस्ट जरूर करूंगा कि जब आप gym जाएं तो एक ट्रेनर अपने साथ जरूर रखें। तो पॉइंट नंबर चार बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि जो लास्ट का पॉइंट है वो हमेशा की तरह सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर चार की। अगर आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उससे बहुत सारी बीमारियां तो होती ही हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर वगैरह वगैरह, लेकिन जो स्ट्रेस है वो हमारे testosterone लेवल्स पर भी बहुत ज्यादा अफेक्ट डालती है, क्योंकि अगर आपका स्ट्रेस बहुत ज्यादा एलिवेटेड है तो कॉर्टिसोल लेवल्स हमारे शरीर में हाई हो जाते हैं और जिसकी वजह से testosterone लेवल जो है वो सप्रेस हो जाते हैं। इसलिए भैया अगर कोई भी किस्म, किसी भी किस्म की प्रॉब्लम है या परेशानी जो आपको ट्रबल कर रही है, पचास साल की उम्र तक आप उसको सॉर्ट आउट नहीं कर पाए तो आगे भी क्या ही कर लोगे। इसलिए उन चीजों के बारे में सोचना छोड़ दें जिनके ऊपर आपका कोई भी बस नहीं चलता, और प्रैक्टिस करें मेडिटेशन को, लाइफ को करें फन, एंजॉय, और अच्छी अच्छी एक्सरसाइजेस करें, खुद को रखें खुश, रिलैक्स करें, म्यूजिक सुने, ऐसी ऐसी हॉबीज में अपने आप को इन्वॉल्व करें जो आपको आनंद देती हैं। क्योंकि ध्यान रहे, आपके शरीर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी खुद की है। तो बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर पांच की, maintain a healthy body weight. दोस्तों अगर आप मेरे साथ वीडियो में यहां तक बने हुए हैं तो I am sure कि वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहा होगा, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो आपको एक्चुअली में अच्छा लग रहा है तो इसे शेयर जरूर करें। तो मैं बात कर रहा था हेल्दी body वेट की। एक्सेस body फैट स्पेशली हमारे पेट के आसपास जो होता है वो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है हमारे टी लेवल्स को कम करने के लिए। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, फोकस करें अपना वेट कम करने के लिए, अपना फैट कम करने के लिए through a process of regular diet and proper exercise. यहां पर आगे हम वीडियो के लास्ट पॉइंट में, और मैंने कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
सप्लीमेंटेशन, ये तो आपको पता ही है कि हमारा जो आजकल खाना है, जो भी सब्जियां, फ्रूट्स या बाकी के फूड आइटम्स हैं, उन सब में मिलावट है, पेस्टिसाइड्स हैं, केमिकल्स हैं और उनको किस तरीके से ग्रो किया जाता है, तो उनके अंदर कितनी न्यूट्रिशन वैल्यू है ये भी आपको जानकारी है। तो क्योंकि हमें प्रॉपर न्यूट्रिशन हमारे फूड से नहीं मिल रहा, इसलिए हमें जरूरत है हाई क्वालिटी supplements की। मेरे पास कुछ supplements हैं जो मैं हमेशा यूज करता हूं। अगर आपको सप्लीमेंटेशन के बारे में कोई भी जानकारी लेनी है तो इस नंबर पे आप मैसेज करें, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैं जानकारी यहां पर दूंगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट में जरूर लिख के बताएं कि मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। हाजिर रहूंगा उसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।